हेलो दोस्तों बाइसेल दिगना सॉप्ट्वेर में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं आज हम एनालिसिस करेगे कॉमोडिटी मार्केट का कॉमोडिटी मार्केट का लास्ट वन या टू डे के अंदर क्या परफॉमस रहा है वह आज हम लाइव करेगे और माभी चाहता हू यूट्यूब की तरब से कुछ प्रोब्लम है इसलिए हम लाइव नहीं कर पा रहा है जब भी वह सोयूशन हो जाएगा हम सौप्ट्वेर को लाइव करेगे क्योंकि बहुत सारे क्लाइट को जो व्यूवर है हमारे हैं वह सभी हमें रिक्वेस्ट करते रहते हैं कि लाइव कर आहां अभी लाइव ही चल रहा है आज तारिक है 21 अगस्ट 2026 और लाइव चल रहा है मार्केट सिल्वर का चार्ट लगा हुआ है आपके सामने सिल्वर के अंदर बाई सिगनल दिया था परफेक्ट signal नहीं था तो आपको trade करना नहीं था यहां पर उसने की 2-4-5 यहां उसने next day उसने यहां बताया कल एक 20 तरिक को उसने बताया था कि आप continue position ले सकते हैं यहां से उसने confirmation दिया market काफी लंबा उपर गया और अभी तक उसने कोई sale नहीं दिया और उसके पहले का एक sale दिखाना चाहता हूँ sale था confirm था बहुत नीचे आया था sale के पहले confirmation arrow था मतलब कि strong signal था बाद में उसने बोला था market और नीचे जाएगा hold करिए और नीचे जाएगा hold करिए और नीचे जाएगा hold करिए तो लंबा गया था नीचे दूसरा चार्ट देखकर हम चेक करते हैं तो crude oil तो crude oil के अंदर आप देख सकते हैं अभी live signal आया है बाई का और बाई चल रहा है क्योंकि बाई के पहले upper side arrow था confirm signal था काफी लंबा उपर अभी जा रहा है अभी running है और उसके पहले का एक sale था वो भी perfect trade था क्योंकि sale के पहले downside arrow मिला था और यहां बोला था ओर नीचे जाएगा hold करिए ओर नीचे जाएगा hold करिए वो यहां से ब करिए यहां भी बोला ओर उपर जाएगा होड करिए यहां उसने डाउन साइड एरो डालकर आपको निकल दिया अगर यहां एक्जिट नहीं होता है तो यहां एक्जिट हो जाए है कोपफर के अंदर चेक करते हैं तो कोपफर के अंदर हमारा यह बाई सिगनल है वो गलत है और अभी जो लैटस्ट में यहां है वो भी गलत है पर उसके बींद बीच में एक सेल सिगनल है वो परफेkt ट्रेड था क्योंकि सेल के पेहले उसने एक डाउन साइड एरो लगाया ये काफी लंबा और नीचे गया seat number 2 के अंदर हम check करते हैं तो seat number 2 के अंदर भी आप देख सकते हैं ये trade line से market down है मतलब की double verify signal था अभी ये buy signal को check करते हैं तो buy signal गलत है क्योंकि buy signal ये trade line को seat number 2 में verify करने से भी वो verify नहीं हो रहा है तो आपको उसमें भी trade नहीं करना है gold के अंदर check करते हैं तो gold में आपके कोई भी software अगर use करते हैं तो उसमें problem कर दिया होगा क्योंकि buy sell buy sell buy sell बन गया होगा पर हमारे यहां यह अभी भी buy में ही बना हुआ है यहां दिया था 37393 से हमने buy signal दिया है और continue है अभी तक हमारा continue signal ही है यहां उसने एक sell दिया पर गलत है buy continue रहेगा यह sell दिया गलत है buy continue रहेगा buy continue रहेगा अभी भी sell आया वो भी continue ही है अगर इसको cross करें तब आप exit करना चाहते हैं तो कर सकते हैं तो अभी तक हमने कोई भी sell activate नहीं किया है तो आप यह कोई भी sell में position नहीं बनाएगे natural gas के अंदर चेक करते हैं तो natural gas के अंदर हमारा भी कोई signal नहीं है buy signal गलत है चिंग के अंदर चेक करते हैं तो उसके अंदर buy signal बना हुआ है confirm है buy के पहले तीन upper side arrow है अभी buy signal चल रहा है लीड के अंदर चेक करते हैं तो लीड के अंदर हमारा जो latest वाला sell signal है वो गलत है अगर exit करना चाते है तो आप कर सकते है क्योंकि cross कर दिया है इस line को पर उसके पहले का जो buy है वो perfect trade था confirm था क्योंकि buy के पहले double side अपर side arrow लगाया था और काफी लंबा उपर गया तो मापी चाहता हूँ हम live नहीं कर पा रहा है और आपको live signal नहीं दे पा रहा है वरना हम 2-3 गंटे live करते थे और आपको free में कुछ देखने के लिए मिल जाता था पर अभी YouTube की तरफ से कुछ problem चल रहा है इन्फोर्मेशन वीडियो ट्रेडिंग स्टॉक मार्गेट के बारे में आपको मिलता रहा है Thank you for watching दोस्तो जय हिन